आज इस वीडियो में हम MICR के ऊपर चर्चा करने वाले हैं, जिसमें हम सबसे पहले चर्चा करेंगे कि क्या होता है, उपयोग क्या है और कैसे काम करता है, इसको परीक्षा में कैसे लिखना है। इसके पहले पॉइंट पर चर्चा करते हैं। देखिए, यह एक इनपुट डिवाइस है और इसका पूरा नाम Magnetic ink Character recognition होता है और ये कुछ इस प्रकार का दिखता है। अब बात करते हैं इसका उपयोग क्या है। देखिए, इसका उपयोग इसके नाम में नहीं था, इसका नाम है Magnetic ink Character recognition, जहाँ recognition का क्या अर्थ होता है, पहचान या मान्यता। किसकी पहचान या मान्यता? Magnetic ink Character की। तो इसका मतलब हुआ कि जो Magnetic ink Character से लिखे हुए होते हैं उनकी जो मान्यताओं का या पहचान करने का काम होता है वो Magnetic ink Character recognition का होता है। ये स्क्रीन पर एक बैंक का चेक है, ये आपने भी देखा होगा। इसमें नीचे कुछ स्पेशल Character लिखे होते हैं। ये स्पेशल Character जो हैं ये Magnetic ink से लिखे होते हैं और इनको डिटेक्ट या पहचानने का काम जो करता है ये इस प्रकार की मशीन करती है जो आमसर बैंकों में देखने को मिलती है। ये काम कैसे करता है, ये जो स्पेशल Character है जब ये मशीन में चेक लगाया जाता है तो मशीन जो है इसको मशीनी भाषा में कन्वर्ट करके इसकी वैधता को चेक कर लेती है। अब बात करते हैं कि इसको एग्जाम में कैसे लिखना है। olevel या ए लेवल या कंप्यूटर साइंस के एग्जाम होते हैं उसमें इसे पूछा जाता है, इसे हम इस प्रकार लिख सकते हैं। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। इसी तरह की वीडियो और देखने के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहें। धन्यवाद।